स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो चलिए, JTET का जो भी सिलेबस का इंतज़ार कर रहे थे उन सभी का अब इंतज़ार ख़त्म। अब इंतज़ार ख़त्म हुआ तो आखिर सिलेबस चेंज हो गया कि नहीं हुआ, क्या हुआ? तो बस इंतज़ार ख़त्म हुआ है, आपका मांग पूरा नहीं हुआ है, आप जो चाह रहे थे वो नहीं हुआ। क्योंकि आज यानी कल जो बीत गया चौदह तारीख लास्ट Cabinet बैठक था, पहले ही बताए थे, सभी को मालूम है क्योंकि इलेक्शन नज़दीक है। यही लास्ट चांस था। इस चांस में सभी लोग सोचे थे कि ये लास्ट चांस है और सब कुछ अगर हो गया है तो फिर बस मोहर ही तो लगना है Cabinet में। जैसे बत्तीस गो कितना प्रस्ताव इस बार लाया गया, एक और प्रस्ताव आ जाता तो क्या दिक्कत था, लेकिन नहीं आया। इसका मतलब क्या है कि अब JTET का सिलेबस का इंतज़ार ख़त्म, अब किसी भी तरह का कोई सिलेबस चेंजिंग का मामला नहीं आएगा इस सरकार में। कुछ भी होगा नेक्स्ट सरकार में, एग्ज़ाम भी नहीं होगा, ये गारंटी है। क्यों ऐसा कर रहे हैं और ऐसा क्यों किया गया हम लोग के साथ, JTET वालों के साथ ऐसा क्यों किया गया, लास्ट तक बने रहिएगा वीडियो में, समझते हैं। इस सबसे बड़ा कन्फ्यूजन इसमें इस बात का है कि आखिर अगर नियमावली संशोधन नहीं हुआ, नियमावली नहीं बना होगा, तो फिर शिक्षा सचिव के पास भी जाया गया पहले, उसने भी जो भी टीचर सब गए थे उनके सामने दिखाए भी कि हाँ ये देखिए सब जो पॉइंट भी लिखे क्या क्या चेंज करना है, सब्जेक्ट वाइज पासिंग को हटाना है, सिलेबस को करना है एनसीटीई के गाइडलाइन के अनुरूप, यानी पहले जैसा था वैसा सिलेबस, और वही सब्जेक्ट वाइज पास करने का बाध्यता ख़त्म करना है। तो इन सभी चीज़ों को लिखा गया, संशोधन किया गया। ये भी शिक्षा सचिव की तरफ से भी मैसेज आया, उसने खुद बताया कि हाँ जो भी आपका मांग था वो पूरा हो चुका है, जो भी संशोधन था वो संशोधन हो गया है, क्योंकि हाँ इसमें गलती थी, जो सिलेबस है उसमें गलती थी, और जो पासिंग मार्क्स जो था कि सब में पास करना वो भी एक गलत था, एनसीटीई के जो गाइडलाइन है उसके नियम के अनुसार नहीं था, इसलिए उसके नियम के अनुसार सब कुछ हो गया। अब जब वहाँ से फाइनल बोला गया कि हाँ हो गया, अब इसको शिक्षा मंत्री पास भेजेंगे, शिक्षा मंत्री के पास भी गया। कल परसों दिन यानी तेरह तारीख को, उस दिन भी शिक्षक सब गए, हम किसी कारण बस नहीं जा पाए, पूरा जाने का तैयारी किए, जगह भी बोले, बातचीत भी हुआ कि हाँ यहाँ पे है आइए, लेकिन कुछ वजह हुआ जिससे हम नहीं जा पाए, लेकिन गए जो भी हमारे शिक्षकगण हैं जो चिंतित है इसको लेकर, उन्होंने जब शिक्षा मंत्री से बात की तो शिक्षा मंत्री डायरेक्ट बोले कि सब काम क्लियर हो चुका है, हम भी साइन कर दिए हैं, शिक्षा सचिव भी साइन कर दिए हैं। तो जब इतना कुछ हो गया है और ये इतना बात बोले कि साइन उन हम कर दिए, शिक्षा सचिव का भी साइन हो गया है और ये दे दिए हैं मुख्यमंत्री पास। अब ये मुख्यमंत्री के हाथ में है कि वो कल के Cabinet में लाए या ना लाए। तो इस तरह से शिक्षा मंत्री अपना पल्ला झाड़ दिए। तो आखिर इसमें दोष किसका है? अगर नियमावली संशोधन हो गया, जो भी साइन मोहर का काम है सब हो गया शिक्षा मंत्री शिक्षा सचिव से, मुख्यमंत्री के हाथ में भी वो मिल गया, तो फिर मुख्यमंत्री Cabinet में उसको क्यों नहीं ला रहे हैं? दो तीन Cabinet बीत चुका, ये आखिरी Cabinet भी खत्म हो गया, तो इसमें तो सारा दोष लग रहा है मुख्यमंत्री का। अब पता नहीं इनके मन में क्या आशंका है, क्या शंका है, क्या कहना चाह रहे हैं लोग कि ये चाह रहे हैं कि JTET हो ही ना एग्ज़ाम। अभी ये सिर्फ बिजी है कि कैसे वोटरों को मैया बाबू हज़ार को पच्चीस सौ देंगे तो इतना देंगे, माने ऑफिशियली ये वोट खरीद रहे हैं। जैसे पैसा दे करके वोट खरीदना ये तो कानूनन जुर्म है, ये जुर्म सरकार ही कर रही है। एक हज़ार दे रही थी, आज के Cabinet में क्या बोल दिए पच्चीस सौ देंगे, तो आज ही से पच्चीस सौ देता तब ना, तो दिसंबर बाद से देंगे, दिसंबर से माने हाँ इलेक्शन में हो जाएंगे, देखेंगे कि हाँ हम जीत रहे हैं या जीतेंगे तो देंगे कह रहा है। तो ये क्या हुआ, घूसे देना ना हुआ, पैसा से वोट खरीदना। और झारखंड का जनता भी इतना बेवकूफ़ है, हम नहीं कहेंगे कि नहीं देगा, इतना बेवकूफ़ है कि अब ये वो सब कर रहा है, मैंने एकदम कहाँ पच्चीस सौ मिलेगा कि वो भाजपा वाला एगो पुर्जा दे दिया है अपना प्रचार वाला, उसको तो भर के थक लिया, उसमें खाली नाम लिखना है, पति का नाम, पिता का नाम, और इसका अकाउंट में पैसा आ जाएगा। उतने गुना भर के और कुदले चल रहा है, फॉर्मा नहीं मिल रहा है तो पूरा लड़ाई हो जा रहा है गाँव गाँव में कि हमको फॉर्मा नहीं मिल रहा है, खाली भाजपा वाले इनको मिल रहा है। तो ऐसा बेवकूफ़ है झारखंड में, खास करके जिन लोगों के लिए वो सब योजना, तो फ़ायदा ज़रूर मिलेगा दोनों पार्टी को, है ना। अब ये भी इक्कीस सौ बोला था भाजपा, तो वो बोल दिया पच्चीस सौ, माने बोली लग रहा है। तो यही सब Cabinet में अभी पास हो रहा है, यही सब Cabinet में बहस अभी हो रहा है, यही सब चीज़ लाया जा रहा है। और जो मेन मुद्दा है झारखंड का शिक्षा, उसको इग्नोर किया जा रहा है। तो अब जैसा शिक्षा मंत्री बोले, जैसा शिक्षा सचिव बोले, उसके हिसाब से उन लोग का काम खत्म हो गया। काम अब सिर्फ बचा हुआ था सीएम का, हेमंत सोरेन का, और इन्होंने वो कागज़ को पता नहीं का किए, मैंने बस्ते में रख दिए हैं। और ये लास्ट Cabinet था, नहीं लाए। अब क्या मंशा है वही जाने, अब उनसे सवाल करना होगा कि आखिर मकसद क्या है उनका।
कि JTET Exam ना हो, यही चाह रहे हैं। क्या कि अब तो होगा नहीं, क्योंकि होना रहता तो जिस जैक भी कुछ नोटिफिकेशन अभी निकाल नहीं रहा है, करेक्शन डेट देना था वो भी नहीं दे रहा है, क्योंकि जैक को भी मालूम था कि ये तो नियमावली संशोधन हुआ, तो नियमावली संशोधन जब हो जाए तो देखेंगे उसमें, फिर उसमें करेक्शन का देंगे, क्योंकि करेक्शन तो देना ही था, लेकिन करेक्शन के लिए भी नहीं दिया डेट, वही नियमावली का इंतजार में। अब इधर नियमावली पता चल रहा है कि सब कुछ हो गया, मुख्यमंत्री उसको चिपले है, जांतले है कि फाड़ फोड़ के फेंक दिए, जला दिए, का किए पता नहीं। तो अब किस पे भरोसा किया जाए, का किया जाए, स्टूडेंट को कैसे किया जाए। तो अब हमको लगता है कुछ करने से कुछ नहीं होगा, अब इस बार एग्ज़ाम को भूलना ही पड़ेगा, क्योंकि एग्ज़ाम होना रहता अभी तक करेक्शन हो लेता, कुछ भी होता, लेकिन अब कहाँ देखियो अक्टूबर तो आधा ख़त्म, नवंबर दिसंबर में इलेक्शन, कहाँ से एग्ज़ाम लेगा। मतलब इस सरकार जो हम लोग से तेरह सौ पच्चीस पंद्रह सौ लिए, इसको पैसवा को मांग लीजिए किसी तरह, नहीं तो पैसवो गया, पैसवो गया। अब नेक्स्ट सरकार बनेगा तो वो अपना हिसाब से नियम कानून बनाएगा, या इसको अगर मान ले तो ठीक है, नहीं तो फिर कहेगा कि ना आप शुरू से भरो फॉर्म, वो भी कब भरवाएगा कि कब क्या करेगा कोई गारंटी अब नहीं है। मतलब अब कोई उम्मीद नहीं है, आखिरी उम्मीद जो था वो ख़त्म हो चुका है, अब कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि सिलेबस चेंज होबे नहीं करेगा। है सिलेबस चेंज होने के लिए वही नियमावली संशोधन चाहिए, नियमावली संशोधन हुआ नहीं, मैंने हो करके रखा हुआ बक्सा में, अब वो कब बक्सा में तो खुलेगा, नेक्स्ट बार सरकार बनेगा तो, लेकिन नेक्स्ट बार सरकार अगर इसका बन गई तब तो और घमंड में हो जाएगा कि ना अब तो और ही नहीं करेंगे, अब तो सत्ता में आइए है। तो पता नहीं क्या होगा, अब कमेंट करिएगा सब कि क्या करना होगा अब। तो यही कहेंगे सबको कि अगर हम लोग का कागज़ को, हम लोग के बात को, हम लोग का जो मांग था उसको अगर इग्नोर करके जांच के कागजवा को रख लिए हैं, तो हम भी अब यही कहेंगे सबको कि जो भी उधर से मिल रहा है उसको जांच लीजिए, बक्सा में रख लीजिए, लेकिन वोटवा देने समय याद कीजिएगा, है ना, सोच समझ के दीजिएगा। कहा कि ऐसा सरकार अब नहीं चलेगा झारखंड में। तो चलिए यही इन्फॉर्मेशन था, जो कि मतलब क्या इसका कंक्लूजन होगा, क्या इसका होगा, उसका कोई गारंटी नहीं है, हमको भी नहीं समझ में आया, लेकिन ज़्यादा उम्मीद है कि एग्ज़ाम अब नहीं होगा। हाँ, लेकिन ऐसा नहीं सोचना है, पढ़ाई जो भी कर रहे हैं वो पढ़ाई करते रहना है, है ना, पढ़ाई करते रहना। झारखंड है, कुछ भी हो जाता है कभी भी, पढ़ाई को जारी रखना है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद।